हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप सभी लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी ऐप पर भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस ऐप पर आपको मेरी सभी सीटेट स्पेशल क्लासेस की वीडियोस लेसन बाय लेसन मिलती रहेंगी। आपको मेरी प्रोफाइल में जाके मुझे फॉलो कर लेना है। आज मैं आप सबके लिए lt grade का जो आपका होम साइंस का एग्ज़ाम होने वाला है तो उसका एक मॉडल पेपर लेकर आया हूँ, जिसमें मैंने होम साइंस के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं। आप सभी लोग इन क्वेश्चंस को देख लीजिए, इनको तैयार कर लीजिए। ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चंस की अच्छे से आप लोग प्रिपरेशन कर लीजिए। साढ़े तीन सौ से मैं आगे के सभी क्वेश्चन इस वीडियो में आपके कंप्लीट करवा दूंगा। तो दोस्तों देख लेते हैं सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने वन लाइन में सबके आंसर दे दिए हैं। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है कि रोगी के चार्ट में कौन-कौन सी सूचनाएं अंकित की जाती हैं। तो रोगी का जो चार्ट बनाया जाता है उसमें तापमान, नाड़ी गति, श्वास गति, बलगम, रक्त जांच आदि चीज़ें नोट कराई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, रोगी के चार्ट में अंकित सूचनाएं किस लिए महत्वपूर्ण होती हैं। तो ये चिकित्सक के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। किसके लिए महत्वपूर्ण होती हैं? ये चिकित्सक के लिए, डॉक्टर के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। शरीर का तापमान किस उपकरण से मापा जाता है? तो शरीर का मा-, तापमान थर्मामीटर से नापा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्मामीटर में कौन सा पदार्थ भरा होता है? थर्मामीटर में पारा भरा होता है, जिसे लेड कहा जाता है। सामान्य स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो 98.4 फ़ारेनहाइट होता है, 98.4 फ़ारेनहाइट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सामान्य स्वस्थ मनुष्य की नाड़ी की गति कितनी होती है? प्रति मिनट 70 से 90 होती है नाड़ी की गति स्वस्थ मनुष्य की। इसके बाद अगला है क्वेश्चन कि स-, सामान्य स्वस्थ मनुष्य की श्वास की गति कितनी होती है? तो प्रति मिनट 15 से 20 होती है श्वास की गति, यानी कि 15 से 20 बार, अ, स्वस्थ मनुष्य, अ, एक मिनट में सांस लेता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्या शरीर का तापमान बढ़ने पर नाड़ी की गति बढ़ जाती है? हाँ, बढ़ जाती है और एक फ़ारेनहाइट टेम्परेचर बढ़ने पर प्रति मिनट 10 बढ़ जाती है। इसीलिए जब डॉक्टर नाड़ी चेक करते हैं तो उन्हें पता लग जाता है कि शरीर का तापमान बढ़ा है या घटा है, तो ये 10 बढ़ जाती है प्रति मिनट में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नाड़ी की गति देखते समय किस बात का विशेष ध्यान देना चाहिए? नाड़ी की प्रति मिनट गति जो होती है उसे ध्यान में देना चाहिए कि। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, 4 से 7 वर्ष के बालक की नाड़ी की गति कितनी होती है? तो 90 से 100 प्रति मिनट होती है 4 से 7 वर्ष के बालक की। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 4 से 7 वर्ष के बालक की नाड़ी की गति तो 90 से 100 पर मिनट। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, स्वस्थ मनुष्य की नाड़ी हृदय व, नाड़ी व हृदय एक मिनट में कितने बार धड़कती है? तो 72 बार। अ, जो स्वस्थ मनुष्य का हृदय होता है वो 72 बार धड़कता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए आप लोग। इसके बाद अगला क्वेश्चन, नाड़ी की गति का संबंध किससे होता है? तो नाड़ी की गति का संबंध व्यक्ति के हृदय से होता है, हृदय से डायरेक्ट संबंध होता है नाड़ी का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, डिप स्टार्च क्या होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो रासायनिक स्टार्च जो होता है उसे डिप स्टार्च कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गेहूँ में स्टार्च के कण कैसे होते हैं? कुछ बड़े बड़े और बढ़िया किस्म के कण होते हैं स्टार्च के गेहूँ में। अगला क्वेश्चन है, प्रेसियन ब्लू की खोज किस शताब्दी में हुई? तो इस शताब् सत्रहवीं शताब्दी में प्रेसियन ब्लू की खोज हुई। कब हुई? सत्रहवीं शताब्दी में। अगला क्वेश्चन है कि प्रेसियन ब्लू किसका मिश्रण होता है? ये पोटेशियम फेरोसाइनाइड और आयन सल्फेट का मिश्रण होता है, पोटेशियम फेरोसाइनाइड और आयन सल्फेट का। अगला क्वेश्चन है, अम्लीय प्रतिकर्मक है। ऑक्जेलिक अम्ल अम्लीय प्रतिकर्मक होता है, इसका आंसर ऑक्जेलिक अम्ल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जेवेल वाटर कहा जाता है, किसे कहा जाता है? सोडियम हाइपोक्लोराइड को जेवेल वाटर कहा जाता है। ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो पिछले बार एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो आप लोग इन क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिए अच्छे से। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक गंदे कपड़े धोने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अत्यधिक गंदे कपड़े धोने के लिए पैराफिन का प्रयोग किया जाता है। किसका? पैराफिन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, घास किस प्रकार का विरंजक है? तो घास प्राकृतिक विरंजक होता है। कैसा है? प्राकृतिक विरंजक होता है घास। अगला, केलगन क्या है? तो सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट को केलगन कहा जाता है। हिप्पोकैम्पस किसे कहा जाता है? तो मानव मस्तिष्क को हिप्पोकैम्पस कहा जाता है। किसे? मानव मस्तिष्क को। अगला क्वेश्चन है, ई कॉमर्स का पोशाक क्षेत्र उभरता क्षेत्र होने के क्या कारण हैं? तो प्रौद्योगिकी में वृद्धि, वैश्विक नेटवर्क और आर्थिक प्रभाविता, ये तीन प्रमुख कारण हैं जिसकी वजह से जो कपड़ों का ऑनलाइन खरीदने की, की का क्षेत्र है वो बढ़ता जा रहा है, उभरता उभरता जा रहा है दिन प्रतिदिन। तो ये होता है प्रौद्योगिकी में वृद्धि, वैश्विक नेटवर्क और आर्थिक प्रभाविता के कारण। अगला क्वेश्चन है, पारंपरिक जापानी बुने वस्त्रों में किस शब्द का उपयोग नहीं किया जाता है? माया शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता। क्या नाम है? माया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि ग्रामीण क्षेत्र में एनीमिया किस कृमि के उत्पीड़न से होता है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में एनीमिया जो होता है ये हुक वर्म के कारण होता है। ये कृमि होता है एक हुक वर्म, इसी के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, किस खाद्य पदार्थ को पकाने के लिए नमी उष्णता का प्रयोग किया जाता है? तो पोचिंग, ब्लाइचिंग और सोंटिंग, इनको पकाने के लिए नमी उष्णता का प्रयोग किया जाता है। पोचिंग, ब्लिंग, ब्लाइलिंग और सोटिंग, इन तीनों का पकाने के लिए उस नमी और उष्मा का प्रयोग किया जाता है, नमी उष्मता का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों आप लोग बस नाम याद कर लीजिए, क्योंकि जो आपका पेपर होने वाला है lt grade का, वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा। यानी कि जब ऑब्जेक्टिव पेपर होगा तो उसमें आपको ऑप्शन दिए रहेंगे, तो यदि आपको क्वेश्चन, आपको आंसर याद होंगे तो आप ऑप्शन देखकर आसानी से चूज़ कर सकते हैं कि कौन सा आपका सही क्वेश्चन है। तो इसलिए आपको जो मेन चीज़ तैयार करनी है वो आंसर एक बार देख लें। और ये 400 क्वेश्चन की पीडीएफ फाइल है, यदि आप लोगों को चाहिए हो तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, आपको बिल्कुल रीजनेबल रेट पर ये पीडीएफ फाइल दे दी जाएगी। इसके लिए आपको मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करना, मेरा व्हाट्सएप नंबर eight double zero four five six two eight double two. और ये सभी क्वेश्चंस पूरे आपके पैटर्न जो आपका सिलेबस दिया गया था उससे तैयार किए गए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये नंबर आप लोग नोट कर लीजिए और मुझे आप लोग कॉल या मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। इस नंबर पे आप लोग या कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आपको वो ये जो पीडीएफ फाइल है lt grade के होम साइंस की, ये आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अरस्तु द्वारा दिया गया संचार का मॉडल सबसे ज़्यादा अनुकूल किस संदर्भ में है? तो ये सार्वजनिक कथन के संदर्भ में सबसे उपयोगी मॉडल है। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक का परिकलन किसका उपयोग करके किया जाता है? तो शैक्षिक उपलब्धि, जीवन प्रत्याशा और लिंग उत्पादन का परिकलन करके मानव विकास सूचकांक का परिकलन इनके उपयोग से किया जाता है। अगला है, सहभागिता क्षेत्र को सुनिश्चित करने के लिए मुख्यतः किन का प्रयोग किया जाता है? तो सहभागिता क्षेत्र को सुनिश्चित करने के लिए नुक्कड़ नाटक किए जाते हैं, सहभागिता वीडियो चलाए जाते हैं और सामुदायिक रेडियो चलाए जाते हैं। ये तीनों में यदि आपको कोई एक मिल जाता है तो भी सही, यदि आपको सभी दिए तो आप उपरोक्त सभी ऑप्शन पर टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल प्रदूषण के प्रमुख कारण क्या हैं? तो रासायनिक व भौतिक प्रदूषण और जनसंख्या वृद्धि, ये सभी जल प्रदूषण के कारण होते हैं। नवजात शिशु के आकलन हेतु एप, एपगर मापनी में दो का प्राप्तांक किसके लिए दिया जाता है? देह, हाथ पैर गुलाबी, सुदृढ़ श्वसन, रुदन, हृदय की गति 100 से 140 धड़कनें प्रति मिनट। यदि बालक में ये सभी क्रियाएं होती हैं तो उसे एपगर मापनी में दो का प्राप्तांक दिया जाता है। देख लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है, स्टार्च प्राप्ति का प्रमुख स्रोत क्या है? तो इसका वनस्पति जगत कार्बोहाइड्रेट प्रमुख स्रोत होता है स्टार्च का। अगला है, आवश्यक अमीनो एसिड के नाम बताओ। वेलिन, ल्यूसीन, लाइसिन, ट्रिप्टोफैन, ये चारों जो हैं ये आवश्यक अमीनो एसिड होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक विसंक्रमण से, से दूर हो जाती हैं जल की स्थायी व अस्थायी कठोरता। रासायनिक विसंक्रमण रासायनिक विसंक्रमण से जल की स्थायी और अस्थायी कठोरता दूर की जाती है। अगला क्वेश्चन है, मिस्र में पुरातन काल में वस्त्रों का सर्वाधिक प्रचलन रूप क्या था? सूती और लेनिन के वस्त्र सबसे अधिक चलते थे मिस्र के पुरातन काल में। अगला है, प्रबंधकीय और मनोसामाजिक उपव्यवस्थाओं उपव्यवस्थाएं किसका भाग है? तो ये कुटुंब का वातावरण का भाग है, कुटुंब के वातावरण के प्रबंधकीय और मनोसामाजिक उपव्यवस्थाएं। अगला है, सोडियम हाइपोक्लोराइड किसका विरंजक है?
सोडियम हाइपोक्लोराइड किस प्रकार का विरंजक है? तो ये ऑक्सीकारक विरंजक है। कैसा है? ऑक्सीकारक विरंजक होता है सोडियम हाइपोक्लोराइड। अगला क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट के प्रयोग से किसे दूर किया जाता है? तो सोडियम कार्बोनेट के प्रयोग से जल का प्रदूषण, स्थायी और अस्थायी कठोरता, इनको दूर किया जाता है। किससे? सोडियम कार्बोनेट के द्वारा। अगला क्वेश्चन, उपभोक्ता को उपलब्ध चार मूलभूत अधिकार बताइए। संरक्षण का अधिकार, विकल्प का अधिकार, सूचना का अधिकार और सुरक्षा का अधिकार। ये अधिकार उपभोक्ता को प्राप्त होते हैं, यानी कि कस्टमर को ये अधिकार प्राप्त होते हैं। तैयार कर लीजिए आप लोग। अगला क्वेश्चन है, वसीय अम्लों के लवण को क्या कहा जाता है? तो वसीय अम्लों के लवण को साबुन कहा जाता है। यदि आपसे साबुन की परिभाषा पूछ दी जाए तो वसीय अम्लों के लवण को साबुन कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, कपड़ा बनाने की विधि को क्रमवार बताइए। तो पहले क्या किया जाता है? झुलसाना, फिर मार्जन, फिर रंग उड़ाना और रंगना। ये प्रोसेस होती है कपड़ा बनाने की, कपड़ा रंगने की प्रोसेस जो होती है ये होती है पूरी प्रोसेस। अगला क्वेश्चन है, रोजगार प्रक्रिया का सही अनुक्रम लिखिए। रोजगार प्रक्रिया का सही अनुक्रम क्या होता है? तो इसका सही अनुक्रम होता है विज्ञापन देना, साक्षात्कार हो, सबसे पहले विज्ञापन दिया जाता है, फिर साक्षात्कार होता है यानी इंटरव्यू होता है, इसके बाद प्रायोगिक परीक्षण होता है, इसके बाद संदर्भ परीक्षण होता है, इसके बाद चयन होता है। ये पूरी प्रोसेस क्रमवार यही प्रोसेस होती है किसी भी एग्ज़ाम की। इसके बाद ये एक चार्ट दिया हुआ है, ये देख लीजिए आप लोग, पोषण के अभाव में होने वाले रोग। तो पोषण के अभाव में कौन-कौन से रोग हो जाते हैं देख लीजिए, इसमें आपका एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। तो जीरो ऑप्थेल्मिया जो है ये कैरेटोमेलेशिया से है। दूसरा है वेरी वेरी, ये न्यूरोपैथी से है। एराइबोफ्ल एराइबोफ्लेविनोसिस ये है ग्लाइस ग्लाउसाइटिस, ये किससे? ग्लॉसाइटिस। अगला है पेलेग्रा, ये किससे? दस्त और डिमेसिया से संबंधित है। अगला एनीमिया है, ये है कोटेनोबिया से, कोटेनोबिया से। अगला रिकेट्स है, ये वो टांगे। और स्कर्वी जो है ये पिटिशियल हेमोरेज से है। दोस्तों ये एक मॉडल पेपर में दिए गए थे जिसमें इनका सही क्रम पूछा गया था कि कौन किससे संबंधित है, इसलिए मैंने ये चार्ट आप लोगों के लिए तैयार कर दिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें एक क्वेश्चन जरूर फंस सकता है, तो इस चार्ट को आप लोग अच्छे से देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, साबुन में रेजिन क्यों मिलाया जाता है? तो साबुन पीला और चमकदार हो जाता है रेजिन मिलाने से। कैसा? पीला और चमक चमकदार हो जाता है। अगला है, सोडियम परबोरेट क्या है? तो सोडियम परबोरेट ऑक्सीकारक विरंजक होता है। क्या है? ऑक्सीकारक विरंजक है सोडियम परबोरेट। अगला है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का अणुसूत्र, सोडियम हाइड्रोक्साइड का अणुसूत्र बताइए। तो ये एन ए ओ एच होता है। एन ए ओ एच ये आप देख लीजिए, ए स्मॉल होता है और सब कैपिटल होता है, एन ए ओ एच। अगला क्वेश्चन है, घास को प्राकृतिक विरंजक क्यों कहा जाता है? तो इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, यह खुली धूप और हवा में क्रिया करके विरंजक विरंजन करती है। तो घास को प्राकृतिक विरंजक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है और यह खुली हवा में और धूप में विरंजन क्रिया करती है। अगला क्वेश्चन है, नारकोटिक्स का सेवन करने वालों को किस तरह के रोग हो जाते हैं? तो इन्हें मानसिक रोग हो जाते हैं। कैसे मानसिक रोग हो जाते हैं? नारकोटिक्स का यानी कि ड्रग्स का, नशीली चीज़ों का जो प्रयोग करते हैं, इन्हें मानसिक रोग हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब दो अप्रवेश स्तरों के मध्य स्थित जल ऊपर उछलकर फव्वारे के रूप में बहने लगता है उसे क्या कहते हैं? तो इसे आर्टिजन कुआं कहा जाता है कि जब दो अप्रवेश स्तर के मध्य जल यानी कि इधर से जल आ रहा, इधर से आ रहा, आगे निकलने की जगह नहीं है, तो ये ऊपर फैलने लगता है फव्वारे के रूप में, तो इसे क्या किया जा-, कहा जाता है? आर्टिजन कुआं कहा जाता है। इसे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लीजिए। और दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन है, स्वस्थ शरीर या मन की अवस्था जिसमें कार्य अधिक कुशलता व सर्वोत्तम प्रकार से हो सके, स्वास्थ्य की यह परिभाषा किसने दी? तो ये स्वास्थ्य की यह परिभाषा ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी ने दी है कि स्वस्थ शरीर या मन की अवस्था जिसमें कार्य अधिक कुशलता और सर्वोत्तम प्रकार से हो सके, ये परिभाषा होती है स्वास्थ्य की। और इसे किसने दिया है? ऑक्सफोर्ड अंग्रेजी डिक्शनरी ने दिया है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिए आप लोग। ये आज मैंने आपके इक्यावन क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए हैं। इन क्वेश्चंस की अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिए। और यदि आपको पीडीएफ फाइल चाहिए हो तो पीडीएफ फाइल के लिए आप लोग मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। आपको पीडीएफ बिल्कुल रीजनेबल रेट पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। और जिसको भी चाहिए हो या जिसको ये क्वेश्चन तैयार करने हैं उसको ये वीडियो शेयर कर दें ज़रूर। और दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और इस तरह की और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लें। थैंक यू दोस्तों।